ओवरऑल ये मशीन कुछ इस तरीके से जो है दिखेंगी। एवरेज जो है 50 kg की कैपेसिटी होंगी। हेवी गियर्स का इसमें यूज़ किया गया है, जिसमें किसी भी तरीके से वीकनेस का कोई इशू नहीं होगा। 100% जो है आपकी मशीन वर्क करेगी। तो इसमें हैवी 1 HP की मोटर्स यहाँ पे लगी हुई है। चाहो तो आप इसमें 2 HP तक का मोटर भी यूज़ कर सकते हैं। सो कुछ इस तरीके से हो गया है। और किसी भी तरीके से अगर ड्राई फेस में आप प्रीमिक्स बनाओगे तो इसका डस्ट ऊपर नहीं आएगा, ये पूरी तरीके से चारों तरफ से कवर्ड रहेगी। सोलो फ्रेंड्स, अभी आपको मैं एक अच्छी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। ये सामने आप एक मशीन देख पा रहे होंगे और अभी इसमें थोड़ा सा काम बाकी है। बेसिकली ये है हमारा हैवी Primix Mixture Machine, जिसमें बेस प्रीमिक्स जो है बनाया जाता है और ये कंप्लीट प्रोसेस हमारा रेडी हुआ है, जिस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। और सारा कंप्लीट प्रोसेस जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। ओवरऑल ये मशीन कुछ इस तरीके से जो है दिखेंगी। एवरेज जो है 50 kg की कैपेसिटी इसमें से आपको देखने को मिलेंगी। ये थोड़ा सा अभी बंद किया और आपको मैं चीज़ें दिखा रहा हूँ। आपको चीज़ें यहाँ पे दिख रही होंगी। हेवी गियर्स का इसमें यूज़ किया गया है, जिसमें किसी भी तरीके से वीकनेस का कोई इशू नहीं होगा। 100% जो है आपकी मशीन वर्क करेगी और प्रीमिक्स भी अच्छे तरीके से इसमें ब्लेंडिंग होगा। और बैरिंग्स का आपको चीज़ें दिख रही होंगी, यहाँ पे सॉफ्ट्स वगैरह ये सारी चीज़ें लगी हुई है। नीचे कन्वेयर के सिस्टम से ये चीज़ें यहाँ पे इसमें से अटैच है। ये छोटी गियर्स भी आपको यहाँ पे दिख रही होंगी। और नीचे की तरफ आप देखोगे तो इसमें हैवी 1 HP की मोटर्स यहाँ पे लगी हुई है। चाहो तो आप इसमें 2 HP तक का मोटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन 40 kg के लिए ये सफिशिएंट होगा 1 HP की जो है मोटर। और एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए यहाँ पे एक कवर्स जो है बनाया गया है, जिसमें से किसी भी तरह। और यहाँ पे काफ़ी सारे काम चल रहे हैं भाई लोगों के, और काफ़ी अच्छे तरीके से ये मशीन जो है तैयार किया गया है। सो फिर कुछ इस तरीके से आपको यहाँ की चीज़ें मेरे ख्याल से देखने को मिलेंगी। और ये इसके बेड के जो है सिस्टम इसमें बनाए गए हैं। और यहाँ पे एक जो प्रोसेस होता है ये कंप्लीट वेल्डिंग वर्क्स होता है, जिसमें से चीज़ें फिक्सेबल होती हैं। लेकिन इसमें क्या है, स्क्रूज लगे हुए हैं। बाय the way आपका प्रीमिक्स की भी किसी भी तरीके से मिक्स का प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो इसे आप जो है डाइवर्ट कर सकते हैं और अपने प्रोसेस के हिसाब से इसे चेंज कर सकते हैं। और इसमें किसी भी तरीके का प्रीमिक्स आप मिक्स कर सकते हैं। ब्लैक हो गया, वाइट हो गया, कलर हो गया, किसी भी तरीके के ओवरऑल प्रीमिक्स आपको बनाना है अगरबत्ती मेकिंग के लिए, तो आप इस तरीके की मशीन जो है इस्तेमाल में ले सकते हैं।
और जो है फुल्ली एसएस मटेरियल इसमें यूज़ किया गया है, जैसे कि आप देख रहे हो तो ये बहुत रिलायबल होता है, किसी भी तरीके का जंग का इशू नहीं होता। प्रीमिक्स का क्या होता है, कभी कभी हमारा जोस पाउडर जो है ना बॉडी पे चिपक जाता है, लेकिन एसएस मटेरियल होने की वजह से इसमें कोई इशू नहीं होगा, 100% ये वर्क करेगी। और प्रीमिक्स भी आपका बहुत क्वालिटी और बहुत ब्लेंडिंग के साथ इसमें से रेडी होगा। किसी भी तरीके का प्रीमिक्स इसमें आप बना सकते हैं। चलाने का प्रोसेस और चला के कुछ चीज़ें मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। तो कुछ इस तरीके से ये प्रोसेस आपको देखने को मिलेंगी। सो कुछ इस तरीके से यहाँ पे लॉकेबल चीज़ें लगी हुई है, जिसे खोल के आप इसे डाउन कर सकते हैं और ये डाउन होने के बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखेंगी ऊपर कर। और इसके साथ एक और छोटा सा प्रोसेस मैं दिखाता हूँ। ये लॉकेबल फेस है, जिसमें से आप प्रीमिक्स डालने के बाद इसे लॉक कर देंगे तो किसी भी तरीके का मशीन चलने के बाद कोई इशू नहीं रहेगा। तो एक प्रोसेस ये हो गया। आगे और मैं चीज़ें दिखाता हूँ। और इस तरफ आप देखोगे तो ये दो लॉक लगे हुए हैं, जो कि जब आप प्रीमिक्स यूज़ करोगे सो ये डाउन पार्ट के तरफ जो है ये नहीं आएगा। तो यहाँ पे एक लगी हुई है और यहाँ पे आगे एक और जो है लॉक आपको देखने को मिलेंगी। और इसका जो कवर है तो कुछ इस तरीके से कवर भी आपको हैवी मटेरियल पे देखने को मिल जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से ये कवर भी पूरी तरीके से फिक्स हो गया है। और किसी भी तरीके से अगर ड्राई फेस में आप प्रीमिक्स बनाओगे तो इसका डस्ट ऊपर नहीं आएगा, ये पूरी तरीके से चारों तरफ से कवर्ड रहेगी और किसी भी तरीके का जो है पाउडर का जो एस है वो बाहर की तरफ नहीं आएगा। पूरी तरीके से ये आपको प्लेट जो है ढक के यहाँ पे रहेगी। ओवरऑल देखा जाए तो ये हमारा मशीन कुछ इस तरीके से जो है कंप्लीट डिज़ाइन किया गया है, जिसमें हैवी रिलायबल जो है मटेरियल का यूज़ किया गया है। और किसी भी तरीके के बेस प्रीमिक्स बनाने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो पूरा प्रोसेस कंप्लीट किस तरीके से मशीन का जो है प्राइस रहेगा, क्या क्या चीज़ें यूज़ होगी, या फिर आप बेस कस्टमाइज मशीन भी बनवाना चाहो तो आप बनवा सकते हैं। आप मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उसमें कांटेक्ट करके इसकी पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। इसके साथ साथ Agarbatti making machine हो गया, आगे ड्रायर फैन की एक और मशीन है जिसके बारे में आगे वीडियो में बताऊंगा।
सो उसके बारे में पूरा डिटेल्स आपको मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएंगी और मशीन का प्राइस बेसिक डिटेल आप जान सकते हैं।